Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो SSC CGL 2022 का फाइनली कल से एग्जाम स्टार्ट होने जा रहा है फर्स्ट दिसंबर से, और आज है लास्ट डे। तो लास्ट डे में ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिवीजन करना है और ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है। ओके, तो इस वीडियो में तो मॉक टेस्ट नंबर नाइन को हम लोग सॉल्व करेंगे और मॉक टेस्ट नंबर जो टेन होगा वो होगा महा मैराथन टाइप से क्वेश्चन। ओके, जिसमें स्टैटिक जीके का जितना भी एक्सपेक्टेड टॉपिक है उसका जो है एक कंबाइंड यहाँ पर टेस्ट लिया जाएगा और साथ में जो रिसेंट में भी जो एक क्वेश्चंस पूछे गए हैं स्टैटिक सेक्शन में उन सबको मिलाकर एक मॉक टेस्ट नंबर टेन को सॉल्व किया जाएगा ताकि रिवीजन हो जाए आप लोगों का बहुत अच्छे तरीके से। ओके, तो फिलहाल देखते हैं मॉक टेस्ट नंबर नाइन में किसका क्या परफॉर्मेंस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है कि what is the new name of Aurangabad district in Maharashtra. Maharashtra के औरंगाबाद जिले का नया नाम क्या है? तो औरंगाबाद जो डिस्ट्रिक्ट है उसका नया नाम हो चुका है, वो क्या है? संभाजी नगर। ओके, ये है न्यू नेम औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट का, संभाजी नगर। नेक्स्ट है which state government has bagged the first prize in national MSME award 2022। तो किस राज्य सरकार ने राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है? तो किस राज्य सरकार ने किया है? वो किया है ओडिशा ने। ओके, तो राइट आंसर क्या होगा? ओडिशा। नेक्स्ट है world population day is observed every year on. विश्व जनसंख्या दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो आप जानते हैं 11 जुलाई को होता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। नेक्स्ट है who won Wimbledon 2022 men single final. तो विंबलडन 2022 पुरुष एकल फाइनल किसने जीता है, किसने जीत लिया है विंबलडन 2022 फाइनल? तो राइट आंसर क्या होगा? नोवाक जोकोविच। ठीक है, नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट है what is India's rank in the global gender gap index 2022। Global gender gap index 2022 में भारत की रैंक क्या है? भारत का रैंक है 135। ओके, ये है रैंक भारत का ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में 135। नेक्स्ट है which city will host world athletics championship 2025। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2025 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? वो कौन सा शहर है जो 2025 का विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप को होस्ट करने वाला है? उस शहर का नाम है टोक्यो। नेक्स्ट है who won women single title at Singapore Open 2022। Singapore Open 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? किसने जीता है women single title at Singapore Open 2022? उस प्लेयर का नाम है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु ने ही जीता है सिंगापुर ओपन 2022।
नेक्स्ट है who among the following players won the Australian Open tennis tournament in January 2022। तो किस खिलाड़ी ने जनवरी 2022 में ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता? वो कौन सा प्लेयर है जिसने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता है? तो राफेल नडाल ने जीता है। Okay, Rafael Nadal is the right answer. Next है the book M S D the man the leader on cricketer Mahendra Singh Dhoni is written by. Okay, तो इस बुक को किसने लिखा है? The man the leader on cricket Mahendra Singh Dhoni is written by, क्या नाम है इनका? विश्वदीप घोष। ओके, इन्होंने ही लिखा है, विश्वदीप घोष ने। नेक्स्ट है who was the governor general of Bengal when the permanent settlement was introduced there in 1793। 1793 में जब बंगाल में अस्थाई बंदोबस्त लागू किया गया था तब उसका गवर्नर जनरल कौन था? उस टाइम पे कौन गवर्नर जनरल था? तो राइट आंसर क्या होगा? Charles Cornwallis. ओके, ये थे उस वक्त गवर्नर, ठीक है, परमानेंट सेटलमेंट जब इंट्रोड्यूस किया जा रहा था 1793 में। नेक्स्ट है how many Indian states share land border with Pakistan. तो कितने भारतीय राज्य पाकिस्तान के साथ भूमि सीमा साझा करते हैं? लैंड की बात हो रही है, तो लैंड की बात हो रही है तो वो क्या होगा? ठीक है, वो लैंड की बात हो रही है तो इस साइड में है आपका पाकिस्तान, तो क्या होगा राइट आंसर? टोटल चार ऐसे राज्य हैं, उनका नाम है Jammu and Kashmir, Rajasthan, Gujarat, Punjab. Okay, next है typhoid fever could be confirmed by which of the following test. अगर मान लीजिए किसी को टाइफाइड फीवर हो गया तो किस टेस्ट से पता चलेगा कि उसको ये फीवर हुआ है या नहीं हुआ है? टाइफाइड बुखार की पुष्टि निम्नलिखित में से किस परीक्षण से की जा सकती है? तो राइट आंसर होगा वाइडल टेस्ट। यही वो टेस्ट है वाइडल टेस्ट जिससे कंफर्म किया जाता है कि किसी व्यक्ति को टाइफाइड है या नहीं है। नेक्स्ट है which of the following is an example of phylum Mollusca. Okay, तो कौन सा एग्जाम्पल है फाइलम मोलस्का का? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑक्टोपस। तो ये याद रखेंगे, ऑक्टोपस है एग्जाम्पल फाइलम, ठीक है, मोलस्का का। नेक्स्ट है Krishna river meet the sea in the Bay of Bengal in which of the following states. Krishna नदी निम्नलिखित में से किस राज्य में बंगाल की खाड़ी में समुद्र से मिलती है? तो देखिए ऑप्शन से भी आप पता कर सकते हैं, कृष्णा रिवर आप जानते हैं साउथ में ज़्यादा उसका बहाव है, तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है।
आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है who among the following built the first European fort in India in the year 1503। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया था? है ना, किसने जो है 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया था, उसका नाम वो कौन सा है? तो राइट आंसर होगा पोर्तुगीज। ओके, पुर्तगाली ने बनवाया था। ओके, पुर्तगाली ने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया था। नेक्स्ट है what do you call the transparent front part of the eye. Okay, आंख के सामने के पारदर्शी भाग को आप क्या कहते हैं? क्या कहा जाता है trans transparent front part of the eye को? राइट आंसर क्या होगा? कॉर्निया। कॉर्निया कहा जाता है। ओके, कॉर्निया। नेक्स्ट है the Chalukya dynasty ruled in ruled in Vatapi which is in the modern days Indian state of. Chalukya वंश ने वातापी में शासन किया जो आधुनिक भारतीय राज्य डैश में है। जो चालुक्य डायनेस्टी ने रूल किया था वातापी में, वो मॉडर्न डे में, मतलब at a time present time पे कौन सा इंडियन स्टेट है? वो है Karnataka. Okay, Karnataka right answer है। नेक्स्ट है Ratvai is a dance form associated with the dash tribes of India. Ratvai Bharat की डैश जनजातियों से जुड़ी एक नृत्य शैली है। किस, वो कौन सी जनजाति है? तो राइट आंसर क्या होगा? मेवाती। ओके, मेवाती। रतवई जो है ये डांस फॉर्म है एसोसिएटेड किससे? आ, मेवाती ट्राइब से। नेक्स्ट है Rani Rudrama Devi was a famous ruler of the dash dynasty. तो रानी रुद्रमा देवी जो है वो किस वंश की प्रसिद्ध शासक थी? तो राइट आंसर क्या होगा? ककातिया डायनेस्टी की। ओके, ककातिया डायनेस्टी की ये फेमस शासक थी Rani Rudrama Devi. Ace against odds ये किसकी आत्मकथा है? एस अगेंस्ट ऑड्स किस की आत्मकथा है ये? राइट आंसर क्या होगा? सानिया मिर्जा की ये आत्मकथा है एस अगेंस्ट ऑड्स। नेक्स्ट है military commanders in Akbar's empire were called. Akbar के साम्राज्य में सैन्य कमांडरों को क्या कहा जाता था? किस नाम से उन्हें बुलाया जाता था? अकबर के साम्राज्य में सैन्य कमांडरों को क्या कहा जाता था? क्या होगा राइट आंसर? फौजीदार कहा जाता था। ठीक है, फौजीदार कहा जाता था। नेक्स्ट है which of the following monuments is located in the state of Karnataka. Karnataka में कौन सा यहाँ पर स्मारक स्थित है? क्या होगा राइट आंसर? आप समझ ही गए होंगे, गोल गुंबद जो है ये कहाँ है? कर्नाटक में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Murshid Quli Khan was the Nawab of dash. Murshid Quli Khan जो थे वो कहाँ के नवाब थे? मुर्शिद कुली खान कहाँ के नवाब थे? तो ये थे बंगाल के नवाब, ठीक है, बंगाल के नवाब कौन थे? मुर्शिद कुली खान। नेक्स्ट है, which of the following is the chemical symbol of curium. Okay, curium का रासायनिक प्रतीक क्या है? क्या है सिंबल क्यूरियम का? तो वो होगा सीएम, ठीक है, सीएम जो है ये है राइट आंसर, चीफ मिनिस्टर नहीं सीएम है क्यूरियम का सिंबल। नेक्स्ट है, which of the following forts was built by the Kakatiya dynasty. तो किस किले का निर्माण ककातिया राजवंश द्वारा किया गया था? ककातिया राजवंश द्वारा किस किले का निर्माण किया गया था? तो राइट आंसर क्या होगा? गोलकोंडा, ठीक है, गोलकोंडा जो है इस किले का निर्माण किया गया था ककातिया डायनेस्टी के द्वारा। तो इस तरीके से जो है ये मॉक टेस्ट नंबर नाइन यहीं पर होता है समाप्त। मॉक टेस्ट टेन जो होगा वो होगा अंतिम प्रहार मॉक टेस्ट का, जिसमें स्टैटिक जीके के जितने भी एक्सपेक्टेड टॉपिक है उसका कम पूरा कंबाइंड क्वेश्चन और प्रीवियस में जो पूछे गए हैं अभी स्टैटिक जीके के हाल फिलहाल के एग्जाम में उसके कंबाइंड क्वेश्चंस का जो है यहाँ पर मॉक टेस्ट किया जाएगा। और ये एग्जाम से पहले का स्टैटिक जीके का रिवीजन का बेस्ट वीडियो साबित होने वाला है। तो मैं आपसे बस यही उम्मीद कर रहा हूँ, मैं इसी उम्मीद के साथ बना रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देखेंगे और उसको शेयर भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे उसी मॉक टेस्ट नंबर टेन में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.